हलो गाईज, यहांस हम अपने लेक्चर नमबर SM28 को कांटियू कर रहे हैं और अगेन लेक्चर आप लोग लोगे मोस्ट इंपोर्टन्ट होगा लेक्चर नमबर SM28 में मैंने आपको एक इंट्रॉड़क्शन वीडियो दिया था voltage regulation के उपर या फिक यह regulation का actual meaning क्या होता है इसके उपर और अभी क्योंकि हम लोग अल्टर्णेटर पढ़ रहे हैं तो अल्टर्णेटर के अंदर हम लोग voltage regulation की बात करें तो यह voltage regulation हम लोग को चार important point के बारे में समझा रहा था जो कि already हम लोगों ने आपे discussion किया हुआ है उके सबसे पहला problem था कि load को अगर आप off करता है तो उस basis पे voltage इतना rise up नहीं होना चाहिए कि अंदर का जो winding का insulation है या फिक यह core के उपर जो insulation वो एक तरीके से breakdown हो जाए उसके बाद जो भी हम लोग यहाँ पर automatic voltage regulator बनाएंगे उसको बनाने में help करेगा उसके बाद short circuit condition में भी आपका देख रहे था voltage काफी जदा down हो जा रहा था तो stability एक तरीके से खराब हो जाएगा उसके बाद आपने देखा था क्योंकि alternator बहुत सारे parallel में लगे होते हैं तो infinite बस बार पर constant voltage maintain रहता लेकिन अगर आपके alternator का माल लेते है voltage regulation काफी पूर है तो बस बार पर आप कभी भी voltage को constant maintain कर नहीं पाईएगा ठीक है अब fail हो जाएगा वहाँ पे तो अगेन वह एक तरीके से क्या है stability वहाँ पे खराब हो जाएगा आपका system का तो अभी voltage regulation को find out करने के लिए हम लोगो सबसे पहले बाई voltage regulation calculate करना आना चाहिए न समझ रहे बात को क्योंकि सीधी ची बात है formula आपको already मैंने discuss किया है EF हैनी no load voltage तो सीधी ची बात है इसका value प average है ठीक है तो अभी हम लोगों ने देखा था कि चार method है हमारे पास alternator के अंदर voltage regulation को find out करने के लिए तो सबसे पहला method है जो कि आज हम लोग discussion कर लेंगे यह आपका electromotive इसी को हम लोगो बहुर है EMF method और इसी का दूसरा नाम है synchronous impedance method तो सबसे पहले नाम पे हम लोग focus करेंग यह जो आपका इतना portion है ना synchronous impedance यह क्या होता है तो already मैंने हाप पे circuit बना दिया है यह आपका armature reaction के चलते जो effect आता है XAR यह आपका winding के चलते resistance यह आपका leakage के चलते यह आपका reactance लगाए गया है ओके आपको पता है यहाँ पे जो voltage होता EF बोलते है armature reaction effect लेने के बाद का जो voltage बोलते हैं और यहाँ का जो voltage है terminal voltage जिसका हम बोलते है VT एक तरीके से तो अभी भाई synchronous impedance का मतलब होता है इन तीनों को एक तरीके से combine करना जैसे यह reactance है यह भी reactance है दोनों जुड़ जाएगा ठीक है और यह फिर RA तो CTC बात है RA plus XL मतलब यह ZS अगर हम लोग find out करने की बात करते हैं क्या होगा आपका root under RA का स्कोर R plus X से XS बोल देता है synchronous reactance का स्कोर तो यह जो मिलेगा आपको यह क्यारत देदेगा synchronous impedance देदेगा तो आज इस particular method से यह ZS का भी आपको बहुत अच्छा knowledge हो जाएगा और क्योंकि ZS के अंदर में ही आपका यह आ रहा है ठीक है यह वाल reactance से क्यों replace कर देते हैं एफिक है इस reactance का नाम है बस भाई मतलब armature reaction और reactance हम लोग क्यों replace करते हैं यह भी आपका एक तरीके से clear हो जाएगा ओके तो इस method में हम लोग actual करेंगे क्या ठीक है इसमें भाई हम लोग कुछ नहीं करते हैं हम लोग का है पर main काम होता है जो mmf है ठीक है mmf कहने का मतलब जैसे यह मेरा एक तरीके से synchronous alternator है ठीक है एफिक है यह generator है इसको हम लोग लगाएंगे मा लेते है एक general load लेके चलते है RL load तो सीधी सी बात भाई इसके इंदर कितना तरीके का flux बनेगा जैसे सबसे पहले no load मा लेते कोई load नहीं था क्योंकि कोई भी करते हैं सब DC मशीन मा आपको मैंना समझाय हुआ है अल्रीड तो अभी माल लेते हैं नो लोड पे है आपका हम लोगों ने कहा किया सबसे पहले rotor को एक तरीके से प्राइम ओर से करके NS के speed पे घुमा दिये है वसके हम लोग ग्रेजुली क्या कर रहा है फिल्ड करेंट को इसको हम लोग आरमेशर वाइंडिंग बोलेंगे इसके अंदर क्या होगा EMF इंडियूस्ट हो जाएगा तो आपका एक फ्लक्स बना फिल्ड फ्लक्स जिसको बोलेंगे इस फिल्ड फ्लक्स से 90 डिरी लैक करेंगा EMF तो यह आपका EF बन गया ठीक है यह नो लोड का कंडि और इस फ्लक्स बनेगा एक अपका फ्लक्स बनेगा एफ आर इस फ्ल्क्स बनेगा एक हम लोग का EMF बनेगा जह हम बोलते हैं ER तो समझ यह भाई यहाँ पे यानि इस method में हम लोग कुछ नहीं करते हैं जो MMF है ठीक है उसको हम लोग EMF में convert करके लिखते हैं कैसे जैसे दीखे अगर हम लोग यहाँ पे अपने OCC curve की बात करें FEC को हम लोग बोलते हैं Magnetization Curve इसको अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे हम लोग का क्या था Voltage था ठीक है और यहाँ पे क्या था आपका Filled Current था तो Filled Current अगर आप बढ़ा रहा हैं तो सीदी सी बात है Voltage आपका बढ़ेगा इस तरीके से आपका बढ़ रहते हैं यहाँ से लेके आपका लिनियर था उसको आपके saturate कर जा रहा था अब यहाँ पे ऐसे समझेए MMF और इदर है इसको Convert करना है कि इसमें EMF में तो हमारे Synchronous Generator के अंदर में अभी EMF देखें तो EMF कितना है एक तो आपका NoLoad पे जो Sorry MMF भाई ठीक है MMF क्या है एक तो आपका FF है इसको हम तो FF से बोलता है ठीक है यह नि जैसे Filled Flux है न भाई तो इस Filled Flux Flux बराबर क्या होता है आपका MMF divided by आपका Reluctance ठीक है तो यह जो MMF क्या लिखते हैं N into I और यह I क्या हो जाएगा IF हो जाएगा ठीक है Filled में जो Excitation दिया उसके चलते जो MMF बना तो एक तो आपका Filled MMF है ठीक है और Phasor Diagram से कर दिखाया तो यह हो गया आपका Filled MMF और इस MMF के चलते यह नि इसको MMF बोलिया अफि भाई आप Filled Flux बोलिया कोई फर्क नहीं पड़ता है ठीक है तो एक तो Filled Flux हो गया Filled MMF हो गया इसके चलते आपका एक Flux बना Filled Flux इस Flux के चलते आपका एक EMF induced हुआ EF यह कहने का मतलब है ठीक है तो आप कहेंगे न इस MMF के चलते जो मेरा EMF induced हो रहा है हमारे मशीन के अंदर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ EF लिख सकता हूँ मतलब यह MMF जो है Responsible है EF के लिए ठीक है अब Second Case यह तो No Load का Case देखा हम लोगों अब Second Case में जैसे हम लोड लगा रहे हैं तो लोड लगाते हैं क्या होगा एक Current Flow होगा आपके Armature Winding के अंदर आईए इसके चलते हमारा एक और Flux Setup हो रहा है जिसको हम लोगो रहा है Phi A ठीक है अब समझे ही जो Flux है तो सीदी सी बात है Flux भाई MMF से बना होगा ना तो इस MMF को हम लोग बोलते है Phi A मतलब Armature MMF तो इस Armature MMF के चलते हम लोगों का यहां पर Armature Flux बनता है ठीक है यहां पर मैं लिखता हूँ सीदी सीदे कि लोड लगाया आपने आईए आया आईए के चलते मेरा यहां पर एक और MMF बना Phi A और इस Phi A के चलते मेरा जो एक voltage आता है उसको हम लोग क्या बोलते है क्योंकि देखे यह जो भाई Phi A है ना यह Phi A क्या करता है यह वाला flux और यह वाला flux एफिक है यह वाला MMF और यह वाला MMF आपस में इंट्रेक्ट करके हम लोग का resultant MF बनता है कहीं इदर क्योंकि इसका दो comment टूड़िया लेगा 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 demagnation का एक cross-magnation तो यह हो गया एक तरीके से कहिए FR मतलब resultant MMF और resultant MMF को हम लोग जा लेगा है resultant flux तो अब machine के अंदर overall यह मेरा flux है एक तरीके से तीक है resultant flux यह है तो सीदी सी बात है जो मेरा ER बनेगा इससे 90 degree हो जाएगा मतलब यह इस तरीके से बनेगा अशा अलड़ी समझा हूँ आपको तो समझ यह FF से यहनी FF से बनेगा मेरा EF उसके बाद देखें ना गुप के साथ अगर मैं synchronize हूँ यहाँ पे तो यह लिखा भई FF से मतलब मशीन के अंदर सब से पहले आप लिखा MMF कितने तरीक है तो एक FF हो गया एक आपका लोड लगा रहेंगे चलते Armature MMF हो गया ठीक है और इन दोनों का जो Resultant होता है तो यह हम लोगोको देदेता है क्या Fr 我 hope क्या आपको यह दिखा होगा देखें यहाँ पर देखें भई एक तो आपका filled MMF है एक आपका Armature का MMF हो गया ठीक है और इन दोनों का जो resultant होता है यह हम लोग को दे देता है यहां पर क्या fr ठीक है तो वही लिखा हुआ है कि fr को हम लोग क्या लिख सकते हैं filled mmf प्लस आपका r-mature mmf सबके उपर vector क्योंकि हम लोग फिर दाइग्राम में एक तरीके से इसको add कर रहा है यह आपका filled mmf यह आपका एक तरीके से कहिए r-mature mmf इन दोनों का resultant देखा तो हम लोग का fr है तो fr को क्या लिख सकते हैं इस तरीके से लिख सकते हैं factorial addition किया है हम लोगोंने अब समझ यह यह जो fr है ठीक है यह जो कहिए जैसे मैंने आपके बता ना ff से यानि इस ff से हम लोग का एक voltage build up होता है इसको बोलते है ef यानि इस ff से हम लोग का voltage हो रहा है ef plus plus है plus दे देंगे यह जो mmf है यह आर-mature mmf इसके चलते जो हमारा voltage बनेगा यह क्या बनेगा इसको हम लोग लिख सकते है e-a-r मतलब आर-mature reaction एक त्रीके से सीथी ची बात है भाई यह अपने आप में mmf है तो mmf कहना मतलब आप में flux है तो इस flux से चलते भी तो एक voltage build up होगा समझे जिसको हम लोग लोग बोलते है e-r मतलब आर-mature reaction voltage और यह एक त्रीके से resultant mmf है तो resultant mmf चलते है जो voltage बंतलब लोग क्या बोलते है e-r ठीक है यानि इसको अज़र मैं और तोड़ करके समझाओं equivalent circuit diagram से सबसे पहले no load के time में हम लोग का एक mmf था सिर्फ उसे filled mmf ठीक है इसके चलते हैं हमारा बना voltage e-f इसलिए मैंने लिख दिया है यहापे ठीक है यह mmf responsible है इस voltage के लिए ठीक है अब जैसी आपने load लगा यहाँ पे तो load लगाते हैं यह current flow हुआ अब current flow इसमतलब के आर मेचर winding के अंदर क्या होगा एक तरीके से खुद का current आगया तो खुद का current आगया तो सिर्थी बात अब खुद का एक flux भी बनाएगा flux बनने का मतलब का है उसका खुद का mmf है तो यह लिख रहा हम यहाँ यहाँ पे fa मतलब armature mmf तो भाही क्योंकि यह भी एक तरीके से changing nature का होगा ना समझ बात को तो यह अगर changing nature का तो सिर्थी बात से चलते भी एक voltage build-up होता है इस voltage को हम लोग बोलते है EAR ठीक है यहाँ है यहाँ पे वोल्टे था नो लोड पे EF ठीक है जैसे अपने लोड लगाए तो इसके अंदर जो हम लोगा effect है यहाँ पे एक voltage drop होगा ना यह voltage drop कितना होगा यह EAR के बारे में बोल रहा है ठीक है तो यहाँ पे drop होगा drop होने के बाद यहाँ पे जो voltage बचलेगा यह क्या बोल जाएगा अपका ER ठीक है तो यह लिखा वाई तीन तरीके का MMF है resultant MF होगा यह field MF होगा यह आपका armature MF होगा ठीक है इस MF के चलते है यह voltage इस MF के चलते हमारा यह वाला voltage और इस इन दोनों का क्या EMF method EMF method कहने मतलब हम लोग अपने MMF को पूरा-पूरा किसमें convert कर देंगे EMF में convert कर देंगे थोड़ा सम्दों बुक के साथ synchronize होते हैं ताकि यहाँ पे हम लोग को कुछ और भी चीज समझ माया है तो सबसे पहले रिखा हुआ भाई इस फर्स लाइन छोड़ देते हैं और यह particular method से आपको भी synchronous reactance का भी आपको समझ में आएगा ठीक है मतलब यह इसका combination और इसका combination यह दोनों को अगर आप जोड़ दीजेगा तो इससे हमारा बनता है XS मतलब इसको बोलते है synchronous reactance ठीक है तो आइए यह भी आपको सीखने को मिलेगा और इस और यह जो है ना यह आपका सिर्फ और सिर्फ किस के लिए है किस machine के लिए तो cylindrical क्यों क्यों आपका non uniform air gap होता है तो जो भी चल रहा है वो पूरा पूरा आपका cylindrical के लिए चल रहा है को दिमाग में रखना है और अभे इस method में हम लोग saturation को एक तरीके से neglect करके चलेंगे मतलोlla saturation नहीं आ रहा है saturation नहीं आने का मतलब हम लोग कहां पे काम कर रहा है इस जबका मैंगनटाआज़िचिं है यह इधर ही इतना ही दूर में हम लोग काम कर रहे एक तरीके से ठीक है उधर नहीं जा रहा है saturation रीजन में नहीं जा रहा है एक तरीके से लेकर करके चला है और इसमें लों कुछ नहीं कर रहे हैं जो M M F है इसको अगर क्या अगर रिप्लेस्मेंट करते हैं कि इसका MMF का ठीक है MF को रिप्लेस करने किस से उनके कोर्रोस्पॉंडिंग EMF से ठीक है इस MF के चलते आपका flux बना इस flux के चलते आपका यहाँ पर क्या बना EMF बना ठीक है तो वही आपको समझा दिया है अब हम लोग थोड़ा सा नीचे में आते हैं आपको हमेशा मैंने बताया भाई कि अगर यह आपका फिल्ड MMF है तो फिल्ड MMF के चलते हमारा एक फिल्ड फ्लक्स बनेगा फिल्ड फ्लक्स के चलते जो वोल्टेज बनेगा EF यह क्या होगा इनके बीच में इसा 90 degree का phase shift होगा यहापे भी दिखाया है आपको अगर यह MMF है तो इसके चलते हमेशा बनेगा EF इनके बीच में हमेशा क्या होगा 90 degree का phase shift रहेगा मतलब यह EF जो होगा lag करेगा हमेशा 90 degree कि से ठीके तो वाई चीज लिखा होगा उसी तरीके से अब आपका एक resultant बना ना resultant करना मतलब यह दोनों combine करके हमारा flux बना net flux या FR ठीक है तो इसके चलते है अब क्योंकि मेरा overall flux यहाँ पर shift हो गया है तो इसके चलते है जो ER बनेगा net voltage यह फिर रिजल्टन वोल्टेज तो इसके बीच में क्या होगा इसके चलते हमारा voltage बनेगा यहाँ पर ER यह भी क्या होगा एक तरीके से 90 डिगरी lag करेगा उसी तरीके से एक और हम लोग का MMF है फाई स्वारी FA ठीक है तो इस FA के चलते हमारा voltage बन रहा है EAR यह भी क्या करेगा एक तरीके से 90 डिगरी lag करेगा मतलब 3 MMF है FR, FF और FA इन तीनों के चलते जो EMF बन रहा है यह सब क्या होगा एक दूसरे से 90 डिगरी lagging पर होगा तो यह आपका इतना clear हो गया अब थोड़ा सा भाई हम लोग यहाँ पर पाउज होंगे और थोड़ा सा हम लोग एक basic fundamental के बारे में जानेंगे इसके बाद फिर हम लोग continue परेंगे देखें यह important है भाई हम लोग के लिए j operator तो j operator होता है कि actually यह मैं आपको पहले समझाता हूँ उसके बाद फिर हम लोग इसको machine में एक तरीके से correlate करेंगे जे कुछ नहीं भाई यह हम लोग का एक operator होता है जो की हम लोग को बताता है एक तरीके से 90 degree का anti-clockwise में phase shift ले लेना ठीक है जैसे माल लेते हैं आप अभी यहाँ पे खड़े हैं ठीक है और आपका नाम माल लेते हैं A है ठीक है आपका नाम A है तो अभी आप यहाँ पे अगर मैं आपके आगे j लिख दूँगा ना ठीक है इ अब आपको क्या करना anti-clockwise direction में एक तरीके से कितना 90 degree shift कर जाना है ठीक है तो j अगर आपका लग गया तो आपका position यहाँ पे नहीं है आपको कहाँ पहुंच जाना है सीधे सीधे यहाँ पे पहुंच जाना है ठीक है यह हो जाएग आपका j a यह आपका actual position है मतलब 90 degree आप anti-clockwise गुमिया तो कहाँ पहुंच जाना है इसका मतलब क्या अब आपको कहाँ आना है यहाँ पे आना है जे इंटू जे अब यह आपका right position है वही अगर मान लेते हैं आपके आगे और इसको मैं क्या लिख सकता हूं इस तरीके से सीधे सीधे जे है ना भाई तो जे स्क्वायर ल a2 a बाई j bracket में लिखा हो j into a ठीक है इसको मैं क्या लिख सकता हूं जे स्क्वायर इन्टू a लिख सकता हूं कर ने लिख सकता हूं समझी और मैं आपको यहाँ पर इस तरीके सब रफली समझाता हूं पहले आप यहाँ पे थे तो आपका position था a यहां से जब आप 90 degree anti-clockwise यहां पर पोजिशन होगा आपका J A, यहां पर J A स्क्वार होगा, ठीक है, मतलब यहां पर A थे, यहां पर जब आगे तो आपके आगे J लग जाएगा, अब यहां से महाले तो आपके आगे एक और J लगा दिया मैंने, तो सिधी जी बता को कहां पोँचाना होगा, यहां पो अब आले ते आगे एक और मैं J लगा दूं तो इसका मतलब कि अब यह आपका एक्चुल पोजिशन नहीं है आपको फिर से क्या करना है 90 degree anti clock में shift हो जाना है यहाँ पे पोहँचाना है यहाँ जाना है यहाँ पे पोहँचाना हो जाना है यहाँ पर फिर से आपको क्या पोहँ समझी है ऐसे यहाँ पे जब थे पोजिशन तो यहाँ पे आपका नाम था A या फिर इसी को हम लोग लिख रहते क्या जे का पावर 4 into A यह लिखा जा रहा था ठीक है दोनों आपका सेम कैसे सेम आप भी प्रूफ करेंगे यहाँ पे थे आप तो यहाँ पे आपका पोजिश आप A पे हैं इस पोजिशन पर अगर आप A पे हैं तो सीधी सी बात है यहाँ पे ऐसे तीर बना देता हूँ मैं देखें जब यहाँ पे हैं आप A तो इसका जस्ट 180 face shift जो कि क्या बता दे रहा है आपको यानि अगर आप यहाँ पे हैं और अगर आपको 180 face shift करना हो तो आप आप कहां पहुँच जाईएगा J2 A पे पहुच जाईएगा मतलब क्या हुआ जैसे हम लोग फेजर में दिखाते हैं ना बाई कि अगर यह माल लेते हैं current है आईए और एक current माल लेते हैं यह आपका IF और यह दोनों एक दूसरे के opposite है यह इधर भाग रहा है इधर भाग रह कर रहा है ना समझ रहा बात को यह इनके बीच में सा 180 degree का face shift है यहां पैसे समझ लीजे इधर हो गया आपका I A इस साइड में है आपका IF क्या हुआ यह दूसरे को cancel out कर रहा है समझ रहा बात को है फिक हम लोग लिख सकते हैं I A क्या है एक तरीके से minus हैनी opposite है किसके IF के तो य मैं यहां पे A को लिख सकता हूँ क्या minus A समझ रहा बात को भाई मेरे इस J को हटा दीजे आप इस J को आगे से हटा दीजे अगर यहां पे इसका actual position इसको भी भूल जाए इसको भूल जाए अभी यहां पे अगर यह A है तो इस side में इसके just opposite एक्सवा सी face shift पे यह क्या हो जा ठीक है और आगे हमें कुछ नहीं चुपा हूँ इसका मतलब क्या है यह 1 चुपा हूँ है इसका मतलब क्या यह J स्कुएर का value क्या होता है minus 1 के बराबर होता है ठीक है तो इस सब को याद करने का मतलब नहीं बनता है यह सब concept होता है वही बुक के साथ synchronize हो जाए थोड़े अच्छे से तो जैसे अभी आपका यह A position ठीक है तो यह origin से देख रहता आपका value क्या है यहां से लेकर यहां तक यहां से line पढ़ते है consider OA यह OA ठीक है अफ length V इसका V length है ठीक है अब वह रहा है V is operated upon by J यानि इसमें हम लोग क्या कर रहे है J लगा देना है ठीक है तो यह क्या रोटेट कर जाएका NT clock wire direction by 90 degree यह कहां पहुंच जाएका यहां पर पहुंच जाएका यानि अब जो value हो गया यह क्या है and takes position OB यहां पर यहां पर यहां पर यह लगा दिया तो यह यह लगा तो यह वाले position पा यह लगा जाए यह पर पहुंच जाएगा ठीक है we write O B equal to, ठीक है O B equal to, ठीक है O B equal to, ठीक है, क्योंकि पहले इसका V था magnitude, ठीक है, अब आगे इसको हम लोगो 90 degree एक ते shift कर दिया, तो क्या होगा, J V लिखना पड़े हैं कि नहीं लिखना पड़ेगा, बताईए हैं, समझ रहे बात को, अब आगे बोल रहा है, कहनी O D के वाले position पहा जाएगा, इसमें एक और अगर मैं J लगा दू, multiply कर दू, तो क्या हो जाएगा, यह हो जाए J का power 4, और यह फिर से आपर पहुंच जाएगा, तो आई चीज लिखा हो, भाई कि जो OC है, OC कहने का मतलब क्या, यह वाला OC, देख रहे हैं, OC, तो OC को हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस V है कि नहीं है, बताईए, अगर V है पहले यह, और यह वी था पहले, ठीक है, तो OC को हम लोग क्या लिख सकते हैं, और अगें, OC का वैलिउ हम लोग पास एक और वैलिउ पता है, अगर यहां से यह स्क्यार का वैलिउ आगे ना, माइनस V ठीक है, तो ऐसे भी समझ सकते हैं, और अगर आपका यहां स्क्यार का वैलिउ माइनस Vन आ गया, तो सेथी जी बात है, जे गुल्ड़गा हो जाएगा, रूट माइनस यहां पी क्या है आपके पहले A को हम लोग क्या लिख सकते को और J का पावर 4 इनटु है आपको पता है J का पावर 4 को हम लोग क्या तोड़ सकते हैं J sq.1 into J sq.1 तो 1 J sq.1 मैनस 1 एक दूसरे का मैनस 1 ठीक है यह पूरा-पूरा एक के साथ मल्ट्पियाती, क्या हो जाएगा आपका, मतलब जे का पावर 4 का वेल्यू क्या होता है, हमेशा 1 के बराबर हो जाएगा, ठीक, गिए माइनस 1 इंटो माइनस 1, चल रहा ना, तो एह ही हो जाएगा आपका, तो, इस सब आपको वेल्यू याद करने को यह मतलब नहीं बनता है, ओके, देखें, यहाँ पर सब चीज लिखा हुआ है, जे का वेल्यू, रूट अंडर माइनस 1 होता है, जे स्कॉर का वेल्यू, माइनस 1 हो जाएगा, कैसे होता है, समझा दिया माइना, जे स्कॉर मतलब क्या है, एक स्कॉर सी, फेस सिफ्ट हो गया, एक स्कॉर सी मतलब क्या है, दूसरे का पॉजिट, इसलाब माइनस लिखते हैं, जे क्यू को मतलब एक का पता है, दूसरे का पता तो, तीसरा निकल जाएगा, तो यह आपका हो गया एक त्रीके से माइनस जे, जे स्क्वार का वेल्यू पता है इसको दो पार्ट में तो ओड़ सकते हैं, माइनस बाद जाएगा इतना समझ गये, अब इस हम लोग कहां पर यूज़ करेंगे अपने मर्शीन में इस पर हम लोग बात करता है और एक चीज़ में बता देता हूँ यहां पर जैसे बुक के साथ यह से इंक्रोनाईज होता है देखें, यहां पर एक लास्ट लाइन लिकाव, हैंस अब हम लोग ने जे पॉस्टिव लिया होता, ठीक है, जैसे अब ही बताई ए है, तो ए में अगर हम लोग जे मुल्टिप्लाइ करते हैं यहां पहुँच जाएगा, जे स्कॉर करते हैं, यहां पहुँच जाएगा ठीक है है एम नसले हम लोगों मैंने positive सम्ट्टिफ भाई J अगर अगर आ कर आते हैं अगर अपको एंगर यहा आपको ऊप्वाइटेयोेध उखलेटीशन है और अभी कर एक साथ मैनल्यशने मटीप्laई कीज़ेक तो सबस्टारी आपको एकछाटिक नहीं होना है, यह clockwise direction में 90 degree shift होते चला जाना है, ठीक है, वह यह अगर आपका minus j square into a बोल देगा, तो सीधी सी बाते को कहां जाना होगा, 180 degree clockwise direction में shift कर जाना पड़ेगा, ओके, क्योंकि आपको पता है, यह minus j square का value, देखें, j square का value क्या होता है, एक तरीके से, j square का value, minus 1 आगया, minus 1 लगाओते, क्या हो जाएगा आपका, मतलब ऐसी कर सकते हैं भाई, यह इतना complicated न मत कीजिए, अँनों मशीन में इसको यूज करें, कैसे यूज किया जाता है, और यह सब phaser diagram आपको help करेगा, समझने में, देखें, अभी मशीन में सबसे पहले जनरल लोडिंग का phaser diagram लेकर चलते हैं, यह हो गया कि तरी field flux, जो की field mmf के चलते बना है, यहाँ पर आपका no load पर excitation voltage बन गया, ef, अब current आया, जैसी ही load लगाया तो आईए, यहाँ पर आपका एक flux बना फाईए, तो overall इसका दो component तोड़ जीए, phi a d axis और phi a q axis, ठीक है, एक चीज़ और समझाता हूँ आपका भाई, ठीक है, basic electrical में cover नहीं हुआ था जीश, लेखें, यहाँ पर लिखा हुआ है, o y, o y कहने मतलब o y, यह वाला, ठीक है, imaginary axis, imaginary axis, quadrature axis और j axis, j axis आपको समझ मारा होगा, ठीक है, क्योंकि भाई, x, imaginary axis को j axis भी बोलते है, ठीक है, मतलब यहाँ पर किजयते क्या होगे, एक तरीके imaginary होगे, imaginary को हम जो j से रपेजेंट करते हैं, क्या एक तरीके real तो r e से रपेजेंट करते हैं, ठीक है, तो समझे, j axis समझ मारा होगा, imaginary axis समझ मारा होगा, अब हày a quadrature axis कििस बेसे पर बोलागे, यह आपको समझ मारा चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने machine पढ़ निया, ठीक है? तो आप electrical machine कहीं साब से जैसे, d axis, q axis पढ़ा हैं, ठीक है, तो यहाँ पर, यह जो flux टूटा, तो यह जो component होता है, x-axis को क्या बोल रहा है हम लेहाँ है, d-axis बोलते हैं, ठीक है, y-axis को क्या बोलते है हम लोग, q-axis, मतला quadrature axis बोला जाता है, ठीक है, तासे ही समझ सकते हैं, और आपको यह सब समझ मा रहा हो कि, basic electrical में, अब इस term को समझाना कितना complicated हो जा जाएगा, सब चीज, तो इसके चलते हैं, आपका resultant flux बनेगा, यह हो गया आपका FR, इसके चलते हैं, अब मेरा यहाँ पर, एक resultant EMF बना ER, ठीक है, और आपको मैंना बताया था already, कि, इसके बीच में कहीं पर, मेरा VT आएगा, ठीक है, अब यह पूरा-पूरा phasor diagram भी थोड़ा सैसे समते हैं, इसको हटा देता हूं, समधिए, सबसे पहले हम यहाँ पर field flux बना, यह आपका EF बन गया, ठीक है, no load का, हम लोगोंने situation लेगा, हम लोगो direct current नहीं flow करवाए, हम लोग direct VT से बात करते हैं, मतलब हम लोग machine को कैसे देख रहे हैं, machine को, हम लोग इदा से आपको चलना है, इस तरीके से आपको loop लगाना है, ठीक है, तो सबसे पहले क्या मिलेगा, VT मिलेगा, तो मा लेते हैं, मेरा एक तरीके से VT यह है, ठीक है, इसको ऐसे समझे, यह मेरा VT है, और इस VT से जो भी current आपको RL लोड लिया हूँ, तो यह लैक करेगा, मा लेत सबसे पहले हैं, तो सीदी सी बात है, VT में प्लस करना होगा क्या, सबसे पहले यह वाले drop, आइए इंटु XAL, तो अभी मैंने जो इस तरीके से लिखाना, यह अभी अधूरा है, ठीक है, आगे मैं को J लगाना होगा, यह तो J लगाना होगा, माइनस J लगाना होगा, अब समझ यह, J का क्या मतलब होता, अभी समझ माएगा आपको, प्लस यह वाला drop, यानि IA into R, ठीक है, तब जाकर कहां पहुँच जाएगा, ER तक पहुँच जाएगा, तो अगर मेरा VT है, तो VT मेरा क्या जोड़ना है, सबसे पहले IA into R जोड़ता है, IA into R A क्या होगा, current कहीं phase में होता है, current के phase में, इस तरीके से मैं दिखा देता हूँ, यह माले ते मेरा क्या है, यह drop होगे IA into R A का, और, क्योंकि अब इसमें एक और drop दिखाना है, यह reactance के पास का drop है, ठीक है, तो सीदी सी बात है, यहाँ पर जो आपका voltage होता है, बाई, जो भी voltage drop होगा, यह क्या XAL लिखा हो है, समझ रहे बात को, तो आपको inductor का तो behavior पता है, ठीक है, actually मैं आपने इसका एक तरीके सा operation करके, सब चीज समझा होगा भाई, इसलिए आप कहा है कि इसको 90 degree phase shift दिखाना होगा, लेकिन अगर आप mathematically देखे, engineering में दो चीज से समझा जाता है, एक तो आपका graphical method ह होता है, तो अगर आपने इस mathematics के रूप में, यहाँ पे equation जो लिखा हो है, voltage drop का, यह फिक ही voltage का, must be equal to ER लिख देते है, ER मतलब VT प्लस इतना, ठीक है, तो यह incomplete है भाई, इसमें आपने operator को introduce नहीं किया है, तो कभी भी यह नहीं बता रहा है, कि आपको यह phaser diagram ऊपर लेके ज ठीक है, बस समाझ यह J क्यों लगा, यह clear हो गया, तो J जैसे ही लगाएंगे, इसका मतलब क्या, अगर हम लोग इस axis पे हैं, तो सीदी सी बात है, मैंने को 90 degree जाना होगा, ठीक है, यह नहीं इस से 90 degree आपका voltage lead करता है, तो अगर यह है तो lead मतलब ऊपर भागना पड़ेगा, ठीक है, यह होगा है मेरा, यहां पर लिखेंगे, J into IA XAL, यह drop ठीक है, तो VT, यह वाला voltage, IA R voltage, यह वाला voltage, इन लोग जोड देंगे, तो यह मेरा क्या बन जाएगा, एक ठीक है, E R बनेगा, ठीक है, और इसको EF को बड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि EF हमेसा बड़ा हो ठीक है, तो और उपर बना लिए, ठीक है, तो मैं रफ आपको बता रहा है, तो I hope कि यह समझ माँ है, और J operator का क्या एक ठीक होता है, और वही चीज, यहां पर जैसे armature reaction है, तो armature reaction के effect को भी हम लोग समझेंगे, तो क्योंकि इसको reactance के रूप में दिखाते हैं, तो यहां प अब यह आपका page number है, 559, इधार था आपका 557, तो 557 में voltage irrigation का definition से पढ़ लिया, यहां पे हम लोग ने introduction देख लिया है, इस method में कहके हम लोग करना होता है, यही सिधे-सिधे MMF को EMF में convert करना है, ठीक है, तो हमने यहां से ही phase diagram का साहरा लेते वे start करेंगे, और यह तुरण पर रोटर में हम लोग उने एक ठीक एक्साइटेशन दिया हुआ है, यह अपका magnetic field बन गया, इसका हम लोग एक तरीके से anti-clockwise direction में घुमा रहे है, तो सीधी सी बात है, आपका सबसे पहले no-load condition चलेगा, यह नहीं इसके अंदर आपका एक तरीके से EMF induced होगा, ठीक है, EMF induced हो इसका मतलब कि हम लोग फेजर डाइग्राम बनाएंगे, तो इसका थोड़ा और नीचे करके बनाते हैं, क्योंकि space बचेगा नहीं फिर, यह हो गया अपका field flux, इसके चलते मेरा voltage बना एक तरीके से, EF, EF को थोड़ा उपर रखता हूँ, क्योंकि यह थोड़ा बढ़ा जा जो कि अपने ही साथ से चल सकते हैं, इधर से भी लेकर करके चल सकते हैं, तो यहीं पर मैं आपको समझा देता हूँ, सबसे पहले हम लोग मा लेते हैं, current flow आईए, अपने ही बस समझ यह बनाना आपने आप आ जाएगा, ठीक है, VT है, VT के चलते, मेरा current flow गा कुछ नकुछ आईए जो कि lag करेगा कुछ भी एंगल अभी नाम यह से मतलब नहीं है कुछ भी नहीं है अभी बस समझ यह बेसिक वेम है और अगर आपको ER दिखाना यह वाला गोल्ट है तो अभी जस्ट समझाए मैं आपको कि VT में हम लोग को सबसे पहले यह वाला ड्रॉप और यह वाला ड्रॉप दिखाना हो ठीक है तो सबसे पहले VT, VT के फेज में क्या कीजिए आप IA into R दिखा दीजे ठीक है यह होगा आपका IA into R ठीक है अब इसमें 90 डिगरी दिखा दीजे एक तरीके से IA into XA L अब यहाँ पे J लिखने होगे मतलब नहीं क्योंकि अलड़ी यहाँ पे डिरेक्शन अब लोन दो सो कर दीए ठीक है Mathematics जब करके दिखेंगे तो वहाँ पे आपको J लिखना जिरूरी होगा यह जो जुड़ेगा यह बन जाएगा आपका ER ठीक है अब मैं आपको बताया था इसको EF को और थोड़ा बढ़ा करते हैं क्योंकि lagging load में EF हमेशा बढ़ा होता है ठीक है अब ही अगर मेरे को EF तक जाना है EF कहने का मतलब यहाँ तक यह आपका EF है ठीक है यहाँ तक अगर जाना है तो सीधी ची बात अभी भी क्या है यह गैप बचा हुआ है इस gap में हम लोग का जो vector होगा ऐसे भागेगा ऐसे भागेगा ऐसे भागेगा ऐसे कहां से मत तो यह line कैसे खीचेंगे इधर इदम straight चला जाएगा ऐसे जाएगा कैसे जाएगा इसको पता करने के लिए हम लोगों को यहाँ पर समझना हो कि armature reaction के effect को हम लोग किस वे में represent करें अगर resistive load में represent करते हैं आर्मेचे रेक्शन को मैं यहाँ पर resistance replace करता भाई तो resistance replace करने मत तो कहाँ जैसे यहाँ अगर हम लोग केवेल लगाएंगे पूरा-पूरा केवेल लगाईए तो क्या हो जाएगा आपका VT में जोड़ेंगे सबसे पहले IA into RA plus अपका IA into XAL यहाँ मैं J लगा देता हूँ ठीक है प्लस अगर मैं आर्मेचे रेक्शन को resistive way में अगर replace करता तो क्या करना हो था प्लस फिर IA into यहाँ पर लिखते है R AR कर देता अगर मैं resistive way में करता तो सीधी सी बात है ER देखे इतना जो voltage है जैसे ER का value क्या है भाई यही है ना VT plus IA into RA plus J into IA into XL इतना क्या है V भाई ऐसे समझे EF equal to क्या लिख सकते है हम लोग ER plus क्या लिखेंगे EAR समझ रहे बात को तो ER का value क्या है यह वाला value है ठीक है इतना हम लोगों ने put कर दिये देखे इतना दूर क्या है मेरा ER समझ रहे बात को ER अब इसमें हम लोगों को और जोड़ना है ना आए आर थी, ER को हम लोग ऐसे represent मतला है अगर हम लोग resistance के रूप में एकर सो replace करते है तो सीदी सी बात अगर यह EAR है तो यह क्या होता है इस current के phase में चला जाता है यह अपका current है ना इसके phase में आपको दिखाना पड़ता है इसके phase में दिखाना मतला ऐसे जाना पड़ता यहां पर लिखते ए आर ठीक है तो बता ही गलत होता कि नहीं होता क्योंकि यह मैच नहीं कर रहा क्योंकि आपको नहीं देखा कि इस फिल्ट फ्लक्स से चलता जो वोल्टे यहां पर एक त्रीके से सहे नहीं और अब आपर आप दिखा भी नहीं सकता है अगर यहां पर रियक्टन से दिखाता है और भी आपको ब्रेक करके मैं समझाओंगा अगर मैं इसको रियक्टन से दिखाता है तो रियक्टन से दिखाने पता कि अगर यह एर वोल्टेज है तो सीधी सी बात है एर अगर यहां तब कहुंचे गा तो यहां से पिर कहा जाना पड़ेगा 90 डिरी किसे 90 डिरी भागे तो ऑट्रमेंटी क्या होगा मिल जाएगा ठीक है तो यह जो ड्रॉप होता है इसको में बोलते हैं आर्मेचरेशन इनि यह जो वोल्ट आपका क्या है यह यह आ रहा है ओके तो अब हम लोग थोड़ा सा बुक के साथ सिंक्रॉनाइज होते हैं और धिरे-धिरे क्लियर होगा ठीक है एक दिन में थोड़ा सट होता है यहां पर प्रॉब्लम यह अपका मेन मेरेंडी फिल्ट था नोलोड के इसमें इसे चलते हैं आपका नोलोड वोल्ट यह बन गया ठीक है आम लोगने माना कि यहां पर करेंट फ्लो हो रहा है ठीक है हम लोग को भाई कहां जाना है एसे जिखा क्या मतलब होता है तो यह अगर यह इस तरीके से आपने लिखा है यहां पर आप एडर YOUR अगर पॉस्टीव मान के चल रहा है तो इस डेक्शन में इसका सब्सक्री मान के फेसलिफुट होगा ना तो यह रहें आपका माइनस यह हो क्लियर हो जाएगा मतलब इधर आगया मतलब क्या यह एक तरीके से माइनस वाला ड्रॉप है मतलब सीधी सी बात है भाई जैसे यहां पर कर क्या रहा है एक्षुली और भी इसको ब्रेक करके समझेंगे लेकिन मोटा मोटी समझी हम लोगों ने यहां पर जो ईयार लिया है ना इस एर पे एक तरीके से इधर वाला तो कोई दिक्कत नहीं है इधर से हम लोग आ रहे है इस डायरेक्शन से ठीक है तो यह आपका आपको यहां तक पोईंट पर इयर तक पोहुंच चुके हैं अब सीधी सी बात है आपका एफ आपने पहले ड्रॉप कर रखा ठीक है यह आ एक चीज़ बता है इए अगर मैरा 200 वोल्ट है तो सीधी सी बात है दोसों में से यह वाला वहले फोली होगा मैं दस वोल्ट ठीक है तो दस वोल्ट के बाद ही रख पर पहुंच यहांगा अपने अल्रडी हाप़र दिघडी एक्शन ए तोम सांट आप ER के तरफ जाना चाहते तो आपको हमें से क्या होना होगा नीचे के तरफ आना पड़ेगा नीचे तरफ मतले क्या जैसे देखिए यह पूरा का पूरा यह वीटी है यह आपका नीचे के तरफ आ रहे है यह आपका आई ईंटू एकसियल मतलग यह पूरा पूरा व機टर कीदर भाग रहा है इधार के तरफ भाग रहा है मतलत यह positive अगर लिया हुआ आपने direction तो सीधिशी बात है अगर EF से नीचे के तरफ आ रहे हैं तो यह क्या हो जाएगा इसका Automatic Negative Direction हो जाएगा इसका मतल़ क्या देखें फिर समय लिखता हूँ सबसे पहले E R लिखता हूँ E R तक जाने के लिए हम लोगे क्या किया सबको प्लस प्लस किया V T प्लस I A into R A सबको प्लस किया है कि नहीं किया लेकिन E F से अगर आप E R के तरफ जाएंगे न तो E F में से आपको घटाना होगा क्या I A into यहाँ पर लिखता हूँ J I A into यहाँ पर X A R मतलब जो आपने रियक्टन्स दिखाया है न यहाँ पर जो ड्रॉप हो रहा है ठीक है उसको घटाने के बाद ही आपको यहाँ पर E R मिलेगा इसलिए हम लोग क्या कर रहा है E F से हम लोग को आपॉजिट डिरेक्शन में जाना पड़ा ठीक है इसलिए तीर को मैंने आपको यह बुक में क्या दिखाया है उसके चलते बना आपका E F यह माल लेता है आपका V T है यह माल लेता है I A है और I A इंटू R A ड्रॉप प्लस I A इंटू X L ड्रॉप यह जो resultant voltage मिला यह हम लोग का E R मिला ठीक है अब इसको और थोड़ा उपर बनाते तब न 90 डिरी जाता है ठीक है तो space है नहीं देखे इसको मैं थोड़ा सा और उपर कर देता हूँ अब E F से direct इधार आना है ठीक है तो E F से direct इधार आने का मतलब क्या तरीके से इस direction में आपको आना पड़ेगा तब जाको आपको यह हो गया एक तरीके से इस तरीके से ठीक है अब समझे है उतना हम लोग बात नहीं करेंगे बुक के सा से इंकमाईज हो जाएंगे फिर यह आपका I A है तो I A के चलते हमारा एक flux बना यह एक तरीके से क्या फाई है फाई है फाई है के चलते जो overall देखे जो फाई है इसी के parallel में हम लोग को लेकर जाना पड़ता है इस तरीके से ठीक है जितने magnitude का यह है यह है यह इस तरीके से ओवरल क्यों क्योंकि ब्रेक करके भी समझ सकते नहीं तो इसको ऐसे पारल करके यहां पर सिधी सिदे आप अपना resultant field flux दिखा सकते हैं फिर resultant field mf दिखा सकते हैं तो इससे जो आपका voltage बनता है हम इसा 90 degree बनता है अगर में फ्लक्स ही है तो में वोल्ट आपके यह हो जाएगा बस यह कहने मतलब इसा हम लोग अलड़ी देख रखा है ठीक है इतना clear हो गय बनेगा जैसे यह 3mf है ना ऐसा कोई मतलब नहीं बनता वहीं लेकिन बुक में बताएगा इसनों मैं बता रहा है आपर 3mf है एक तो आपका FF के चलते यह वोल्ट बन गया ठीक है यह responsible FF के लिए ठीक है एक तो आपका E MF है दूसके चलते यह voltage बन गया ठीक है अब एक य EAR, ठीक है तो आपे एक extra दिखा दिए गया है कि इस flux के चलते यह ए एमफ के चलते भी एक हमारा IMF induced हो रहा है ठीक है तो आपे तीन IMF हो गया एक तो EF जो की इस main financial flux के कारण हुआ है एक आपका FR जो की इसके चलते यह IMF induced हो है एक आपका FA जिसके चलते आपका यह IMF induced बस अभी ये समझना है कि हम लोगोंने 90 degree ही क्यों दिखाया मतलब आरमेचे reaction को reactance के रूप में ही क्यों दिखाया resistance क्यों नहीं दिखाया, capacitance क्यों नहीं दिखाया उसो अभी आप बात करेंगे अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो अभी तक हम लोगोंने भाई क्या क्या किया है हम लोग का जो resultant plus था, ये क्या है, FF और FF से मिलकर के बना हुआ है इसके चलते जो हमारा EMF आया यह है अपका ER, इसके चलते जो आया यह है आपका EF और इसके चलते जो आया आपका यह है EAR, ओके यह हम लोगोंने पीछे वाले पेज में ही समझ लिया है देखें, यहाँ पे आपका already समझा हुआ है और यह क्योंकि पूरा पूरा वेक्टर चल रहा है तो इसके पर सब इस तरीके से डालेंगे अब देखें, अब हम लोग को पता है यहाँ पे मैंने आपको एक चीज बता है कि यह जो flux होता है, यह जो MMF है, यह हमेशा आगे रहता है इन सभी EMF से 90-90 डिगरी पर यह भी आपका 90 डिगरी आगे होगा, यह भी 90 डिगरी, यह भी आपका 90 डिगरी और फेजर डाइग्राम में आप देखे रहे हैं यहाँ पर तो क्यूंकि अभी हम लोग mathematically represent करना चाहते हैं, तो mathematically represent करने के लिए हमने हाँ पर J operator का use करेंगे, ठीक है, तो J operator में मैंने आपको बता है भाई, देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे EF है, ठीक है, EF मतलब FF के चलते जो voltage बना, ठीक है, तो यहाँ पर लिखता हूँ, EF को मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ, minus J, यह ऐसे समझेए, जो EF बना है, यह directly proportional है FF से, या फिर उसी तरीके से कहिए, जो ER बना है, यह directly proportional है FF से, या फिर इसको अगर हम लोग देखें, तो इसको भी हम लोग कह सकता है कि EAR जो है, directly proportional है FF से, समझेए मतला है, यह सब एक दूसरा से directly proportional है, और आपको पता है कि जब इस symbol को हम लोग रिमूव करते हैं, तो EAR जो होगा, यह बराबर हो जाएगा, एक constant के साथ constant माल लेते हैं, आपे C लिख देता हूँ मैं, और यह एक तरीके से FF है, तो FF कुछ नहीं, MMF होता है, तो MMF equal to क्या होता है, number of turns into आपका current, ठीक है, तो अभी देखिए, सबसे पहली यह जो EF है, EF मतलब क्या, filled के बारे में कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, रोटर में जो हम लोग वाइंडिंग करते हैं, तो क्या बोलते हैं, भाई, filled winding बोलते हैं, तो filled winding का अपना कुछ number of turns होगा, लेकिन इस पे एक और आपका लगा हूँ है, armature winding का भी अपना क्या लिखूँगा, N क्योंकि यह armature का है, तो armature में आपका winding अलग होगा, तो हम लेते हैं, N में लिख दिया है, ठीक है, और directly प्रोश्री के उपर होगा, current के उपर, तो current हम लोगा लेते हैं, आपके आई यह, क्योंकि armature के अंदर क्या होता है, आई यह current होता है, ठीक है, अब यहाँ पे देखे, यह आपका कर सकते हैं, अभी भी, यह एक तरीके से सही नहीं है, अब उस पर भी बात करेंगे, ठीक है, इस पर कर लेते हैं, ER को, यह सिंबोल को हटाएंगे, तो आपके constant C लगेगा, और यह एक MMF है, तो इसको में पर क्या लिख सकते हैं, number of turns, तो यहाँ पे number of turns क्या होगा, end as, क्योंकि armature में है, armature, भाई, ER क्या होता है, अफ़ी छोड़े, number of turns समझे है, और यहाँ पे जो भी current हम लोगा, current कुछ भी आप मान के जल सकते हैं, इस तरीकिस मैं कह सकता हूँ, हम लोग को सिफ़ उसके उपर focus करना है, इसके उपर देखें, अभी भी अगर मैं कहूँ, यह गलत लिखा हूँ, इसमें पूरा-पूरा complete नहीं एक तरीकिसे sense निकल रहा है, क्यों ने निकल रहा है, तो देखें, जो भी मैंने आप लिखा, मैं आप फिर select knob के सामने, EAR को मैंने आपे क्या लिखा है, CN into IA, और EF को मैंने आपे लिखा है, C into N dash into IAF, ठीक है, आपको पता है भाई कि, यह अपने अपने MMF है, यह भी अपने अपने MMF है, तो MMF वोल्टेज क्या होता है, एक दूसरे के, 90 degree के face shift पे होता है, ठीक है, तो यहाँ पे मेरे को J लगाना पड़ेगा, आगे मैं, ठीक है, यहाँ पे भी J लगाना पड़ेगा, यह J लगाना पड़ेगा, जैसी मैं J लगाते रहा हूं, तो इसका मतलब क्या होगा, कि अब यहाँ पे lagging वाला, मतलब 90 degree का lead lag वाला concept आ गया, लेकिन अब again, यहाँ पे minus लिखेंगे, प्लस लिखेंगे, यह भी तो सोचना होगा हम लोग को, यह J बस बता रहा है, 90 degree का shift है, ठीक है, अगर आपने प्लस लगाना अब हम लोग वी सा मतलब क्या anti-clockwise में, अब हम अको अपने phasor diagram पे आते है, अगर आप phasor diagram को देखें यहाँ पर, तो यह आप का इक तरीके से क्या है, फिल्ड mmf है, यह आपका इक तरीके से क्या है, eef है, तो आप खुद सोचिए कि यह जो eef है, यह इससे क्या कर रहा है यहां से स्टार्ट वाग रहे है ना पीछे है बाई कि आपको यहां पर माइनस लिखना पड़ेगा ठीक है अब देगे बाई अपको कुद का कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा यहां पे 90 डिग्री माइनस है नि क्लॉक्वेड है क्लॉक्वेड है मत तो यहां पर माइनस लिखना पड़ेगा उसी त्रीके से यहां पर कर देते हैं यहां पर इसके बार बात कर रहा है इसमें भी देखें यह आपका एफर हो जाएगा रिजल्ट एंड एफर यहां लेते हैं एफर है ठीक है यहां पर यहां पर आईये हैं यहां जाए अगेन क्या आई क्लॉकवाड डार्ट धीरिएंगं आर रो भाई तो यहां पर हम लोग क्या लिखना हो, माइनस लिखना हो, इसमें माइनस लिखना होगा, ठीक है, इस चीज को पकड़िए, तो आपके बुक में लिखा हुआ है, कि EF को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, और जैसे मैंने यहां पर constant C लिखा है, तो इन्होंने constant C के जगे यहा प्रत्राइब कर रहा हुआ है, इसके जलता है, माइनस लगा है, 3 mmF है तो 3 mmF है तो 3 mmF है तो 3 mmF है जो 3 मोग यहां तब इस तरीके से replace कर दिया है, और मैंने इसको थोड़ा सा all further break कर दिया है, यहां पर mmF को भी break कर दिया है, number of turns or current की basis, तो फैसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी क करवाता हूँ हमारे मशीन के अंदर लोडेड कंडिशन के अंदर 3 mmf ए f r और f r किसके चलते आ रहा है तो f f plus f a का सम है दोनों का ठीक है यानि फेजर सम है इसके चलते जो हमारा e mf आया ये है e r इसके चलते जो हमारा e mf आया ये है आपका e f और इसके चलते जो आपका e mf आया ये आपका e a r plus इसलिए दिखा रहा है क्योंकि mf प्लस हो रहा है तो e mf भी आपका प्लस हो रहा है मतलब ये kv लगा लिज़े आप और further फिर मैंने break करके दिखाया है कि e r को ये f r और e r को अगर दिखना हो ये साबा एक दूसरे क्या है directly proportional है ओके इसको मैं ऐसे कर लेता हूँ ये सब एक दूसरे के उपर proportional है तो इनको proportionality symbol को जब हम लोग ने हटाया तो फिर हम लोग ने कहा कि इस तरह किसे break करके लिख दिया है ठीक है तो मैं बुक के साथ direct synchronize होता हूँ इतना number of tons इतना करने है कोई मतलब नहीं है ठीक है तो मैं आप डारेक्ट लिखता हूँ कि e f को मैंने लिख दिया है minus j k f f ठीक है उसी तरीके से e r को अब बुक में देखते चलिए ठीक है minus j k f r लिख दिया है मैंने और e a r को मैंने लिख दिया है minus j k into f ठीक है इतना तक हम लोगों ने कर लिया है अब हम लोग यहाँ पर यह जो equation था ना आपका इसको उठाएंगे यहाँ से ठीक है क्योंकि mmf को हम लोगों सब से पहले emf में convert के emf को फिर से हम लोगों ब्रेकडाउन कर दिया इस त्रीके से ठीक है तो इस equation को हम लोग उठाते है और इसको यहाँ पर कहां लिखे है यहाँ पर लिखता हूँ इस equation को यहाँ पर लिख रहा हूँ ठीक है e r बराबर है आपका e f plus e a r अब मैं यहाँ पर भाई यह जो e a r है ना इसका value पूट करता हूँ e a r का value क्या है यह वाला value तो इसको मैं यहाँ पूट करता हूँ ठीक है क्या हो जाएगा e r बराबर हो जाएगा e f plus plus minus minus हो जाएगा minus j k f a ठीक है अगर मैं इस value को उस साइड में भेज दूँ तो क्या हो जाएगा इधर बचेगा मेरा सिफ और सिफ e f e f रान देता उदर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा बराबर e r और इधर जाके plus हो जाएगा plus j k f a अब देखिए अब आपको समझ में आएगा इस particular equation से कि हम लोगों ने rmh reaction के effect को हमें सा reactants ही क्यों replace किया है अगर आप phasor diagram देखे भाई तो सिफ दो time में आपे दिखाऊंगा ठीक है पूरा पूरा बार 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 phasor diagram बनाऊंगा नहीं यह हो गया e f यह होगी आपका field flux यह माल लेता आपका vt था यह माल लेता आपका i a था vt में हम लोगों ने i a r a drop जोड़ा यहाँ पे आपका i a into xl drop जोड़ा यह होगी एक तरीके से e r और e f को again हम लोगो थोड़ा सा बड़ा बनाना पड़ेगा ठीक है यहाँ माल लेता है यह आपका e f तो अब समझ जी भाई हम लोग को यहाँ पे कोई idea नहीं लग रहा था e r तक था हम लोगों ने समझ लिया था e f थक हम लोगों ने समझ आवा था तो इन दोने के बीच आपको हम लोगा है je e f यहाँ पर एप पहुंच जाए e f अब इसको आउनकर चल रहा है मतलब EF पूरा का पूरा यहां से लेके यहां तक है तो equation क्या बोल रहा है EF की अगर बात करें तो EF क्या है आपका ER ER मतलब यहां पे अल्रेडी हम लोग पहुंचे है ER में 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 क्या करना है जोड़ना है क्या जोड़ना है भाई देख रहा है यहां पर देखें फिर से समझातो EF और ER के बीचे में भी gap आ चुका है लेकिन हम लोगों पता है यह gap क्या है due to armature reaction क्योंकि हम लोगों ने बाकी सब parameter को consider कर लिया भाई ठीक है तो अब जैसे EF से ER तक जाना है मेरे को तो यह equation बता रहा है भाई कि EF क्या है ER ER मतलब क्या यह वाला value इसमें और जोड़ेंगे plus ठीक है यह J अब समझ यह जो J लगा हुआ है यहाँ पे यह J सीधे सीधे define करता है कि plus लगा हुआ सब से पहले भाई plus मतलब क्या यह lead करेगा समझ रहा है बात को मतलब यह J काफी important है समझ रहा है और इस FA को मैं फिर से उसी तरीके से कर ब्रेक करके लिख दूँ देखे इसको मैं FA को ब्रेक करके लिखता हूँ यहाँ पे EF equal to ER वैसे का वैसी रहन देते हैं plus J वैसे का वैसी K constant वैसे का वैसे का वैसी FA को में क्या लिख सकता हूँ number of turns तो क्योंकि armature A लिखा हूँ armature MF है तो number of turns armature मालत N है और यहाँ पे armature current आई है ठीक है तो यह जो value आया इसके आगे है फिर कि यह पूरा जो value आया इसके आगे J लगा हूँ ठीक है तो J लगा हूँ मतलब क्या यह सीदे-सीदे प्लस है एक तरीके से प्लस मतलब क्या एक तरीके से 90 degree clockwise direction में आना है clockwise direction मतलब क्या अगर आप EF EF पे खड़े हो जाए EF से EF लिखना होगा तो यह क्या E R प्लस मतलब E R में इतना जोड़ना होगा तो EF में मतलब सीदी चीबात है जोड़ना है न और यह J क्या बता रहा clockwise direction मतलब clockwise direction मतलब इधर आना होगा ठीक है तो आपको ऐसे दिखाना होगा ठीक है और यह J operator क्या बता 90 degree हमेशा इधर से इस वाले से कितना 90 degree तो यह कुछ इस तरीके से आपका आज है मतलब समझे यह J operator जो आगया न यह सीदे सीदे reactance के बारे में बता रहा है ठीक है और यह जो आपका constant value यह जो constant value k into n इसको फिर हम लोग किस बेसे से पर replace करते हैं इसको हम लोग लिखते है x a r यहाँ पे हम लोगो reactance नाम देना पड़ता है क्यों क्यों क्योंकि आगे में आपका J लगा हुआ है ठीक है और यह J कहां से है क्योंकि आपको पता है जितने भी MF है उन MF के चलते जो भी आपका EMF बन रहा है मशीन के अंदर वो सब क्या है 90, 90, 90 degree के phase shift पे है यानि lack कर रहा है आपका EMF MMF से 90 degree से ठीक है तो यह आपका J आ गया इसी यही reason है यहाँ पे कि VT, VT में हम लोगों ने IRA ड्रॉप जोड़ा ठीक है winding के चलते जो resistance आए वो वाला ड्रॉप leakage के चलते जो ड्रॉप आए वो वाला ड्रॉप और फिर यहाँ से यहाँ तक देखे E-R से E-F तक जाने के लिए आपको direct क्या करना है आपको यह समझे है इतना समझ मागया तो इतना तो confirm हो गया कि आपको reactances हो करना है ठीक है तो यह समझे है यह आपका XAR है और यह आओ गया एक तरीके से XAL तो इसको यह दोनों reactance क्या हो जाएगा पस में series में तो जुड़ जाएगा ठीक है तो जुड़ेगा तो इस हम लोग क्या लिख सकते है इस तरीके से दिखा सकते है अब हम लोग यह हो जाएगा आपका यहाँ पर यहाँ पर जोगा इसको दोनों को जोड़ दिये तो हम लोग बोलते सिंक्रोनास reactance यहाँ पर जोड़ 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 दे यह वाला ड्रॉप अब इसके बाद यह वाला जो ड्रॉप होई क्या है इक तरीके से रियक्टिव है पूरा और यहां से सीधे आपको जूड़ जाएगा ठीक है क्योंकि आपने यह दोनों को कमाइब करके एक पर न दिखाना होगा तो यह से क्या होगा इसे सीधे जूड़ जाएगा तो आपका तो यहां से लिखे हैं तक आपका leakage का drop दिखाया गया और यहां से क्या है आपका यह आरमेचे reaction के कारण दिखाया गया और दोनों को जोड़ दीजिए गाते आपका तो जोड़ देंगे तो एक और हम लोग का यह equivalent की diagram छोटा हो जाएगा और छोटा बनके क्या बनेगा इस तरीके से हम लोग सो बोलते हैं ZS मतलब synchronous impedance ठीक है और यह क्या होगा synchronous impedance अगर देखें तो क्या हो जाएगा root अंडर XS का square प्लस RA का square और अब ही क्योंकि हम लोगोंने RA calculate करना अल्यडी सीख लिया है जैसे अगर मैं दिखाऊं आपको RA पढ़ने के लिए हम लोगोंने पढ़ा था न एमिटर वोल्ट मेटर मेथर्ड RDC DC supply देकर की जो निकाल रहते है start delta connection के अंदर में ठीक है तो resistance हम लोगोंन इतना छोटा कर दिया हम लोगोंने अब अगर मैं को सिर्फ और सिर्फ impedance निकालना हो जड़ेस निकालना हो ठीक है तो जड़ेस निकालना मतलब क्या यहां पर सीदी सेंदों क्या करेंगे sort circuit condition ले लेंगे ठीक है यहां पर sort circuit जैसे आपने पढ़ना OCC curve और sort circuit characteristic तो आप अपन प्रपोर्शन होता है load current के ओपर ठीक यहां आईये के ओपर ठीक तो rated आईये पर आपको यह rated reactance मिल जाएगा और heating effect भी उतना ही होगा तो यहां पर rated resistance भी मिल जाएगा ठीक तो sort circuit condition में आपको यह impedance मिल जाएगा यह पता चल जाएगा यह आपको already पता है यहां से हम लोग synchronous reactance को calculate कर सकते हैं okay access आपको यहां से find out access equal to क्या हो जाएगा आपका यह हो जाएगा root under zs का square minus ra का square तो इस तरीके सम्वाइब मतलब नेटवक का क्या मतलब समझा तो network हम लोग को एक help करता है complicated circuit को क्या करते एक तरीक से छोटा छोटा करते एक तरीक से ठीक ना भाई जैसे आरे क क्या करता है इस सारे को एक तरीकी से एक simple सा circuit में convert कर देता है ठीक है आरे को निकालने का मतलब तो क्या simple कर रहा है आप इसको तो वही हम लोगोंने क्या किया है एक काफी complicated machine को हम लोगोंने simple सा series circuit बना करके पूरा पूरा easy कर दिया है जहाँ पे impedance निकाल सकते हैं resistance निकाल सकत है ओके तो यह दोनों फेजर डाइग्राम आपको समझ मां गया होगा यह समझ मां गया होगा और अभी वही चीज़ आपको बता रहा बाइटी कि माइनस यहां पर देखेए एफ प्लस आगया तो इसका मतलब क्या दोनों जोड़िएगा तो यही लिखा हो रहा है यहां पर आपके तो इस अब अलड़ी हम लोगने समझ लिया है अब हम आ गया आते हैं और जो सिंक्रोनस रियक्टेंस की बात करें तो यह लिकेज खा और यह अपका आर्मेचे रियक्शन के चलते जोड़ दोनों को जोड़ दें तो एक्सिस बन जाएगा और इसको फिर और इंपेडेंस एक तरी किसी रिप्रेजेंट हो जाएगा ओके अम लोग आगे आते हैं तो फॉर्दर यहां ते हम लोगने समझ लिया है और यह जैट एज़ देगे सिंक्रोनस इंपेडेंस कैसे फाइंड आउट करते हैं उसके बान बोल रहा है तो इसके लिए मैं एक सेपर कि अगर हम लोग भाई ट्रांसफॉर्मर की बात करें या फिर डीसी मशिन की बात करें तो अंदर का जैसे डीसी मशिन में देखिए माल लेते हैं मेरे पास एक शंट जेनरेटर है इस तरीके का या फिरीज शंट ही ले लेते हैं या अपका आर्य हो गया फिल्ड वाइंडिंग हो गया तो इस मशिन के अंदर का जैसे रेजिस्टनस तो आम इसा कॉंस्टन रहेगा ठीक है और सिंक्रोनस मशिन में भी रेजिस्टनस कॉंस्टन यह होता है ठीक है लेकिन आपको पता है या पर देखिए डीसी मशिन बेकार ले लिए हम लोग क्यो अधिक है डीसी मशिन में रेक्टनस तो आएगा नि इंपिडनस आएगा नि ठीक है सिंपल समझे ट्रांस्फर्मर का अगर हम लोग एक्जांपल लेते हैं तो ट्रांस्फर्मर का जो बाइं इंटरनल इंपिडनस होता है वह हमें सब इसा कॉंस्टन रहता है बस इतना समझ अधिक है और स्टार्टिंग में हम लोग ने यहां पर साचुरेशन को नेगलेक्ट कर रहे हैं ठीक है तो यह हो गया एक तरीके से मतलब ओपन सर्किट में आफिक है यह OCC कर्व कैसे आपका वोल्टेज बिल्डप होता है हम नोव साच चेड़ इन धर करेक्तरिस्टिक हमें सब्ते ने चेंहरे में ह्गा हुए। current बढ़ेगा तो उतना ही respect में आपका flux घटा देता है armature reaction ठीक है तो सब्सक्राइब हमेशा ही इस तरीके से बनता है ठीक है तो short circuit कया था आपका यह आपका हमेशा field flux sorry field current versus आपका देखिए यहां पर लिखा बना EF EF मतलब क्या आपका OCC EF देखिए यह आपका X-axis को क्या दिखा आइफ दिखाया ठीक है तो X-axis हम लोगा constant है लेकिन इस वाले graph मेंने तीन तीन ग्राफ है ठीक है एक तो मैंने OCC curve दिखा है इस तरीके से ठीक है एक मैंने आपे short circuit characters देखिए तो short circuit characters बना बताया था आपको कि field flux, field flux तो अनिवार है रहेगा ही रहेगा क्योंकि field flux देंगे नहीं तो magnet कैसे बनेगा, magnet कैसे नहीं बनेगा तो EMF कहा साएगा, EMF नहीं आएगा तो current कहा साएगा समझे बातो, ऐसे भी आपको short circuit क्या होता, IF वर्सिस आपे short circuit current दिखिए यह आपे कुछ लिखा होगा, यह लिखा है न, short circuit current मतलब यह एक तरीक किसके curve के लिए है, यह वाले curve के लिए ठीक है, यह किसके लिए है, यह आपके OCC curve के लिए बता रहा है, और यह जो एक और है न, यह एक और एक्सिस, यह वाला एक्सिस, इसमें आपका impedance को भी दिखा V by I होता है, voltage divided by current, right, तो समझे, अगर हम लोग देखें, इस linear तक, linear वाले range में अगर देखें, सिर्फा सिर्फ यहां तक, ठीक है, इस वाले point तक, देखिए, voltage आपका धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, मतलब voltage आपका एक दिए linearly rise हो रहा है, current भी आपक बढ़ते है, A by B, ठीक है, तो A माल लेते हैं 5 था, अब B, आपका 5 है, अब दोनों में आपका सेम रेशो से बढ़ रहा है, भी 5 बढ़ रहा है, यह भी 5 बढ़ रहा है, तो दोनों कर जाएगा ना, दस दस बढ़ता बनाता है, ratio 1 is to 1 ही रहा हमें से, ठीक है, तो यह दोनों Z का एक से समझ यह, यहां तक impedance मेरा क्या होगा, constant रहागा, क्योंकि जिस respect में मेरा voltage बढ़ रहा है, उस respect में मेरा short circuit current भी बढ़ते चला जा रहा है, ठीक है, लेकिन इस point से देखिए, अब क्या होगा, और यह जो impedance है ना, ZS मा लेते हैं पे 20 ओम, 25 ओम जो भी है, यहां से ले अब बढ़ नहीं रहा है, ठीक है, मतलब कि यह approximately constant होने वाला है, ठीक है, तो लेकिन short circuit current अब क्या होगा, हमेशा linearly बढ़ते चला जाता है ना, भाई, समझ रहा बात क्यों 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 कि यहां पे R-mature reaction, D-magnetation पूरा पूरा आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, अगर, अब बोलिए का यहाँ पे, कि आप impedance को short circuit current से क्यों correlate कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे method ही होता है, synchronous impedance find out करने का EF divided by short circuit current, इसलिए हम लोग short circuit current को एक तरीक से लेके चल रहा है, अब short circuit current को क्यों क्यों मानते है यहाँ तो उसके उपर just बता है, कि दिसक्स करेंग एक lecture के ऊपर, बस समझ यह, कि अब देखिए, after saturation, आपका यह short circuit current linearly बढ़ते चला जा रहा है, बढ़ते चला जा रहा है, लेकिन जो voltage है, यह approximately constant है, बतला उपर वाला parameter fix हो गया, लेकिन यह automatic बढ़ रहा है, तो इनके बीच में inversely proportion है, तो आईए बढ़ेगा, तो short circuit current बढ़ेगा, तो impedance क्या होगा, घटने लगेगा, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, यहां से आपका इस तरीके से further decrease होने लगेगा, ठीक है, तो यह आपका graph यहां पर बता रहा है, इसी चीज को, यानि इस एक graph में, तीन-तीन चीज बताये गया, ठीक है, impedance को बताये गया है, voltage को बताये गया है, और short circuit current को बताये गया है, तो इतना दूर तक, यानि यह वाला point क्या है, constant है, ठीक है, यहां तक linear था ना यह, लेकिन linear में, जैसी after saturation, यानि उपर जा रहा है, तो इधर आपका फिर यह धीरे-धीरे घटने लगेगा, इसका मतलब, आपका जो ZS होता है, यह ZS कभी भी constant नहीं होत तो इस particular field current के लिए, आपका Z कितना मिलेगा, यह वाला value मिलेगा, यह Z अभी क्या है, एक तरीके से large है, maximum है न भाई, समझ रहे बात को, अभी maximum value Z का ही, क्योंकि Z का graph ही ही है, समझ रहे बात को, और Z minimum कि इधर आ रहा है, इधर वाला, तो after saturation जो होता है, Z आपका एक तरीके स करेंगे न, उसमें हम लोगा सबस्यादा important हो जाता है, field current, नि किस field current पर, क्योंकि हर एक field current पर आपका देख रहा है, Z क्या है, एक तरीके से, change होते चला जा रहा है, ठीक है, अगर आप field current, इतने, मतलब linear reason के अंदर वाले field current पर अगर आप operate करवाते है, machine को, इधर वाले पर तो क्योंकि इधर impedance काफी maximum है, समझ रहा बात को, ZS काफी large है, और ZS काफी large है, इसका मतलब क्या, machine के अंदर internal drop बहुत जादा देखने को मिलेगा, जैसे, आपर सीधी सीधे ZS लिग देता हूँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, अभी अपका काफी large है, क्योंकि हम लोग इतने वा जाएगा machine का, ठीक है, नो लोड़ पे 200 voltage है, और ये काफी large है, तो ये एक तरीके से भाई, आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है, इसे तो समझ में आ जाना चाहिए आपको, और इस पे जाए डाइग्राम को समझते है, ठीक है, उतना हम लोग ज़्यादा खीचेंगे इसको हम लोग समझते है, यहाँ पर सीधे सीधे दिखाया है वोग उसी को समझ ये, मेरा इतर अब बार बार फेजर डाइग्राम नहीं बताएगा, ठीक है, आप सिंपल इमाजिन कीजिए, हम लोग बाहर से देख रहा है, कहां से, इधर से VT के तरफ से देख रहा है, तो म और VT के बीच में ये एंगल होता है, इसको लोड एंगल बो जाता है, और VT और I के बीच में, क्योंकि ये आपका आउटपूट, टामिनल वोल्टेज और करेंट है, तो सीधी से इसको इसको बता है, मतलब पावर फेक्टर रेंगल है, ठीटा, ओके, यही चीज आपका य या फाइंड आउड कर रहा है, तो Z का कोई एक वेल्यू लेके चलना पड़ेगा, मतलब फिल्ड करेंट को एक तٌ स्टोप इसको उन्ही ऐंग।, कि रहा हो जाते है, तो हुल्ड रहा है, किसी एक Z को चूझ करना ब यूईट ये इसको चाहटरा है, इसको बत्तों कि ये ए तो रहा है, generally the lowest value of the ZS obtained from the largest possible short circuit current सिधी सी बात, अगर आपको impedance कम चाहिए, तो सिधी सी कम कहा मिलेगा जब आपका short circuit current इतरी के से largest होगा, ठीक है, मतलब आई सब लिखा हुआ है जो मैं आपको समझाया है, ठीक है, तो इतना हम लोग को complicated नहीं करेंगे, अब अब हम लोग के पास थोड़ा सा और calculation बचा हुआ है, ये वाला भाई, ठीक है ना, ये तीन फेजर डाइग्राम और समझना है बस, इसके बाद आपको ये voltage regulation calculate, मतलब खतम ही है, अब एक lecture और हम लोग बात करेंगे इस पे, तो ज़्यादा इन लेंदी lecture हो